नमस्ते दोस्तों, Harini ki Rasoi में आपका स्वागत है। ऐसी रेसिपी जो कि आप लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हो और हेल्दी तो है ही, और ये झटपट बना सकते हैं और इसको आप बना करके लंच में, ब्रेकफास्ट में कभी भी खा सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, बड़े को दे सकते हैं और ये हेल्दी तो है ही। तो मिलेट का ये है रेसिपी, तो कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। तो एक बोल ले लिया है, उसमें आधा कप लेंगे लिटिल मिलेट। लिटिल मिलेट हिंदी में इसको कुटकी बोलते हैं और ये इजीली मिल जाता है ग्रोसरी शॉप में, कोई भी ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाता है इजी तरीके से। तो आधा कप लिया है लिटिल मिलेट और उसमें पानी डाल करके हल्के हाथों से रगड़ रगड़ के, मतलब हल्के हाथों से रगड़ना है और उसके बाद दो तीन पानी से धो लीजिए। इससे क्या हुआ, गंदगी भी साफ हो जाएगा और क्योंकि गंदा तो रहता ही है। और उसके बाद सोख कर दे, पानी डाल देंगे, अब सोख करके रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए या तो रात भर। तो मैंने रात भर रखा था, अब इसका पानी मैंने निकाल दिया है और उसके बाद उसको रखा है, छन्नी में भी छान सकते हैं। और एक पैन रखा है गैस पे, उसमें वन टीस्पून के बराबर घी डाला, वन टीस्पून क्या हाफ ही टीस्पून है, और उसमें इस तरह से फैला लेंगे पैन में ताकि ये चारों तरफ लग जाए। और उसके बाद डालेंगे जो सोख किया था ना मिलेट, तो इसको डालेंगे और इसको डाल करके इसको चलाएंगे। तो कितना भुनना है, कैसे भुनना है सब मैं दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने डाल दिया है। आप इसी सेम तरीके से कोई भी मिलेट का ये बना सकते हैं रेसिपी। और इसको बस इस तरह से भुनना है जितना कि ये सारे जो घी है ना सारे में कोट हो जाए और हल्की सी ये भुन जाए, ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्की सी भुनना। और उसके बाद देखिए ये भुन चुका है। इस तरह से बनाओगे ना सोख करके, क्योंकि मिलेट बनाने का सही तरीका यही है। ऐसा नहीं कि इसको कुकर में, प्रेशर कुकर में सीटी दिलवा दिया, मतलब पक गया तो हो गया, नहीं, उसको प्रॉपर जो तरीका है जो मैं बताती हूँ वही है। सोख करके तब बनाइए। तो थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया है और उसको भून लिया है। उसको एक कप पानी डालेंगे, आधा कप मिलेट है तो एक कप पानी डालेंगे, तो यानी आधा कप आधा कप दिया है दो बार। और उसके बाद चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको ढक करके सात से आठ मिनट तक इसको पकने देंगे। ज़्यादा देर नहीं, लो मीडियम फ्लेम पे, मीडियम भी नहीं रखिएगा, लो मीडियम रखिएगा। और उसको ढक करके सात से आठ मिनट तक पकने देंगे। अब देखिए यहाँ सात से आठ मिनट हो चुका है, अच्छे से पक चुका है। इतना पकाना है, जब छुओगे ना तो हल्का सा लगेगा कि इसमें कसर है, मतलब पकना बाकी है। तो देखिए ये हो चुका है। अब इसको चला लिया है, इसको चेक करके भी दिखाती हूँ। देखिए पूरा मैश नहीं हो रहा है, हल्का सा ये इसमें है। तो इस तरह का रहेगा तो बहुत अच्छा बनेगा। अब इसको क्या करिए, चला लीजिए, उसको ढक करके गैस बंद कर दीजिए और ढक करके एक से दो मिनट तक छोड़ दीजिए। और उसके बाद ढक्कन को हटाएंगे। तो दो मिनट हो चुका है, ढक्कन हटा दिया है। आप देखिए इस एक बार और चला लीजिए और उसका कोई भी बर्तन में निकाल लीजिए और सेम पैन को धो करके मैंने ले लिया है। अब इसमें डालेंगे तेल, कोई भी कुकिंग ऑयल डालिए। मैं एक स्पून मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल, मैं सरसों का तेल खाती हूँ इसलिए सरसों का तेल डाला, आप ओलिव ऑयल डाल सकते हो, घी डाल सकते हो, कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हो। थोड़ा सा जीरा डाला है, दो मिर्ची का आधा कट करके डाला है, अदरक और लहसुन डाला है। अगर लहसुन नहीं खाते हैं, लहसुन प्याज, तो आप छोड़ दीजिए। और एक छोटा प्याज डाला है, जैसे मैंने बोला ना कि अगर प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप उसको छोड़ दीजिए, मत डालिए और सेम तरीके से आप बनाइए। सेम तरीके का वो रेसिपी मतलब बिना प्याज लहसुन का भी बन जाएगा। अब इसको देखिए हल्का सा भून लिया है। अब इसमें डालेंगे मशरूम। तो चार से पाँच मशरूम को धो करके अच्छे से इसको पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। और उसके बाद आप जैसे मशरूम डालना है तो कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, मशरूम नहीं डालना है फूल गोभी डालिए, बीन्स डालिए, कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हैं। लेकिन मशरूम का बनाओगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। मतलब सारे का अच्छा ही बने, लेकिन मशरूम का बहुत ही टेस्टी। आप एक बार मेरे तरीके से बना करके देखिए। थोड़ा सा भून लिया है। अब उसके बाद दो कैरेट, छोटा सा कैरेट था यानी गाजर था, उसको छील करके छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है और उसके बाद इसको हल्का सा भून लिया है, बस ज़्यादा नहीं, उसको ऐसा भूनना है कि ढक करके इसको पकाना भी है और क्रंची भी रहना है और ये पक कुक भी हो जाना है। तो देखिए ये भून लिया है। अब इसके बाद ढक देंगे और ढक करके इसको दो मिनट ढकिए, ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक ढक दीजिए। इससे क्या होगा, थोड़ा सा कुक हो जाता है, नहीं पक जाता है। अब देखिए दो मिनट तक ढक दिया था, उसको ढक्कन हटाया। उसमें आप क्या करेंगे, चला करके थोड़े से कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें चिल्ली पाउडर डालेंगे हाफ टी स्पून, जैसे तीखा आप ज़्यादा खाना चाहते हैं थोड़ा ज़्यादा डालिए। और ये बिरयानी मसाला है वन टीस्पून के बराबर, और थोड़े से सब्जी मसाला, ज़रूरी नहीं है, अगर सब्जी मसाला नहीं थोड़े से गर्म मसाला भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, केवल बिरयानी मसाला डालिए और उसको डाल करके और इसको मिक्स कर लीजिए, यानी भून लीजिए थोड़ा सा। अब भून करके इसको कवर कर दीजिए। कवर करने से क्या होगा, मसाला के साथ ये थोड़ा सा पक भी जाएगा तो और टेस्टी बन जाएगा, मतलब ये टेस्ट इसका अच्छा आएगा। बस ढक दीजिए एक से दो मिनट, इस तरह से ढक ढक के बनाओगे ना तो बहुत अच्छा बनेगा। अब देखिए दो मिनट ढका था और उसके बाद एक छोटा टमाटर लिया, उसका आधा टमाटर को कट करके डाल दिया है। और उसके बाद डाल करके आप इसके बाद नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा मटर डाल देती हूँ। मटर अगर फ्रेश है तो आप पहले और डालिए, ये मेरा आ, मतलब फ्रोजन मटर है तो इसलिए मैंने बाद में डाला है। अब इसको ढक देंगे एक से दो मिनट और उसके बाद इसको ढक ढक्कन को हटाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से ये कुक हो चुका है। और इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक क्या हुआ ना डाल दिया था, लेकिन सूट नहीं किया था। तो आप, मैं जो डालूंगी नमक तो थोड़ा कम ही डालूंगी, तो आप टेस्ट के अनुसार डाल दीजिएगा। देखिए मैंने नमक डाल दिया है और डाल करके थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके इसको मतलब ढक करके पका सकते हैं या तो आप छोड़ दे सकते हैं। अब ये अच्छे से कुक हो चुका है, मतलब हाफ से ज़्यादा कुक हो चुका है। अब इसमें आधा कप पानी डालेंगे और पानी डाल करके मिक्स कर लीजिए, ज़्यादा मत पानी डालिएगा, आधा कप ही पानी डालिएगा। और उसके बाद ढक करके इसको थोड़ा देर के लिए पकने देंगे। थोड़ा सा मैं हल्दी मसाला डाल देती हूँ, हल्दी मसाला नहीं, हल्दी, क्योंकि मैं डालना भूल गई थी, बिना हल्दी के भी बना सकते हैं। और इसको मिक्स करके इसको कवर कर देंगे कितना, पाँच से छः मिनट तक, ज़्यादा नहीं, पाँच से छः मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे इसको पकने दीजिए। तो पाँच से छः मिनट हो चुका है, हल्का सा पानी इसमें है ही, ज़्यादा सुखाना नहीं है, बस हल्का सा इसमें पानी रहना चाहिए, मतलब जूस रहना चाहिए। उसके बाद इसमें थोड़े से मिंट डाल देंगे, मिंट लीव्स मेरे पास थोड़ा सा ही था इसलिए मैंने थोड़ा सा थोड़ा सा और ज़्यादा डाल दिया। धनिया का पत्ता कट कट करके मैंने डाल दिया है और इसको डाल करके इसको मिक्स कर लीजिए थोड़े से। और उसके बाद इसको आ, मिक्स करने के बाद इसमें आप कुछ पकाना नहीं है। अब इसमें जो चावल को पकाया था ना, यानी जो मिलेट को पकाया था, लिटिल मिलेट को, ठंडा भी हो चुका है अच्छे से। देखिए बिल्कुल अलग, मतलब ये अलग अलग दाने हो चुके हैं। तो इसको क्या करेंगे, ऊपर से डाल देंगे, या तो आप मिक्स कर सकते हो, लेकिन आप इस तरह से बनाओगे ना, ऊपर से नीचे से सब्जी और ऊपर से जो मिलेट है कुक्ड मिलेट, उसको डाल देंगे। और डाल करके इसको पूरे डाल दीजिए। और उसके बाद धनिया का पत्ता, मिंट डालें, यानी पुदीना डालना है तो डालिए, और थोड़े से घी डालना है तो डाल सकते हैं। थोड़े से कलर मतलब हल्दी डालना है इसमें मिक्स करके दूध के साथ तो, या येलो कलर तो उसको भी डाल सकते हैं कि मैं ऐसे ही डाल करके पका दे रही हूँ।
तो देखिए ये।
अच्छे से पक चुका है और इसको मैं दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया ये हुआ है। बिल्कुल खिले खिले सारे दाने ये खिले खिले, और टेस्ट तो, तो लाजवाब। इस तरह से आप बना करके आप लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हो, ब्रेकफास्ट में खा सकते हो, लंच में खा सकते हो, डिनर में खा सकते हो, कभी भी खा सकते हो। ये हो चुका है। अब इसको क्या करें, गरम गरम इस सर्व करें। गरम गरम खाइए, बाद में खाइए, मतलब अगर ठंडा हो चुका है तो उसको फिर से गरम करके खा सकते हैं। बिल्कुल एक एक दाना अलग अलग रहेंगे। अगर इस तरह से बनाएंगे ना तो सारे दाने खिले खिले और बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी ये मशरूम वेजिटेबल बिरयानी ये मैंने बनाया है, बहुत ही टेस्टी। आप इस तरह से बनाइए और खाइए। और अगर अच्छा लगा ये बिरयानी की रेसिपी तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा और आपको और कौन-कौन सा रेसिपी चाहिए मिलेट का, वो भी कमेंट करके बताइए। देखिए मैं दिखा रही हूँ, सारे दाने बिल्कुल खिले खिले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए नए रेसिपी के साथ, और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि और कौन-कौन सा रेसिपी चाहिए आपको और ये रेसिपी कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए नेक्स्ट नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching.